उत्रक्षंट से हमें कॉल आया है सतेंद्र जी का जी सतेंद्र जी किस तरह की परिशानी है आपके साथ सवाल आप कर सकते हैं जी आप हमें सुन पा रहे हैं जी सवाल करें मेरा तरह साल की एक बाजी शक्षिय उख्रगे था बिलकुल पगलती एक बार फिर से आप बताएं आपकी आवाज वो बहुत ज्यादा सप्ष्ट नहीं है किस तरह की समस्या है मेरी समस्य है कि मैं इसको बरम तो आता है शुझो को दो बाल मेरे की जाता हूं लेदी नाती चस्मिया जो उसके वाली टेस्ट आता है जाता है जी उम्र कितनी है आपकी? मेरी उमर तरेपं साल और यह समस्य रहें ऐसे कब से मैं इखनेषे अक्रप्से लेएरा और यह तो रहीज होगतु है बहुते हैं प्तली और ह मुश्क्ट से तकलीव कि आजकी? करनल दहरा है? प्तली बाल मेरे समस्य आजे है जानी हो और मुझे उसके कमजोरी आ जाती है और ग्याप रहता है जैसे आज चले गए तो कल तकलीफ होती है पेट लेर नहीं हो पाता ठीक है ठीक है अगर बहुत बड़ी समस्या नहीं है और विनानी में हर समस्या का निदान है देखिए मैथी तो आप समझते मैथी का दाना लीजे 500 ग्राम मैथी और इसको पौडर बना लीजे बहुत बारीक नहीं पौडर बना लीजे 500 ग्राम का और एक आता है नमक जैतून ये रसायन होता है जैतून का जैतून एक फल है जो खाड़ी के मुलकों पैदा होता है जिसका सेवन जिसका तेल निकाला जाता है उसका सिरका भी होता है इसका नमक भी होता, नमक जैतून के नाम से या रसाइन जैतून या एस्टेक जैतून, ये डेर सो ग्राम लेकर इसमें मिला लीजे, ये नमकीन नहीं होता, इसे कहते नमक हैं, देखने में नमक हैं, लेकिन नमकीन नहीं होता, इसमें डेर सो ग्राम मिला लीजे, और पाउडर बना करें जुरुत पढ़ने पर एक एक चम्मज भी ले सकते हैं लेकिन आदा आदा चम्मज चुरू करें और यह आप खतम होने से पहले आपकी समस्या का समधान मुम्किन है और दरशक हमारे साथ जोड गई है मीना देवी जी ने हमें कॉल किया है प्रशानी क्या है आपके साथ मतलब थाइरयद की वज़े से क्या समस्या आती है आपको परसानी है मताता है दरत करता है कमोर दरत करता है ठेल जी हकीम साथ देखिए थायराइट ठीक करने तो हो सकता है किसी और इलाज की ज़रूरत ना पड़े थायराइट का एक काम्याब नस्का जो मेरे जीवन और अनुभाव से होकर गुजरा और जिसके करोड़ों लोगों ने लाब उठाया आपको पेश कर देता हूँ लिख लीजे काउं भी पैन है तो लिखने का फायदा है आप दिमाग में रखेंगे तो निकल जाए कोई गलती करेंगे तो मैं जमेदार नहीं तीन सो ग्राम धनिया, सो ग्राम आमला, सो ग्राम मेथी, और सो ग्राम गौन मौरिंगा सफेद सो ग्राम गौन मौरिंगा सफेद, तीन सो ग्राम धनिया, सो ग्राम आमला, सो ग्राम मेथी, सो ग्राम गौन मौरिंगा सफेद पाउडर बनाएं, एक चम्मच सुबा, एक चम्मच शाम खाएं, थायराइट की गोली भी न छोड़े हर महीने आपकी गोली कम करते जाएंगे डॉक्टर इतना फायदा देता है और आप बहुत जल्दी आपकी थायराट की गोली ठीक हो जाएगी खतम हो जाएगी और बहुत जल्दी आपकी थायराट गोली छूट जाएगी थोड़े दिन में ये भी खतम हो सकता है और आप स्व गुम रहता है जी एज बताईए विकरम साहब अगर साथर साल एज है सर में ठीके विकरम साहब एक घरे लिए उसका बड़ा अच्छा है और आप जानते भी होंगे देखिए मैथी लीजे पांच सो ग्राम मैथी खरीद लें और इसको पाउडर बना लें घर में और एक रसाएं आता है जैतुन का रसाएं कर भी कहते हैं या नमक जैतुन आसान भच्छा में कहते हैं नमक जैतुन और इंगलिच में कहते हैं एस्टेक, जैतून का एस्टेक, ये सो डेर सो ग्राम ले लिजे और इसमें मिला कर एक चम्मच सुबा एक चम्मच खाया करें, आपकी ये दोनों समस्या आएं, ठीक होना मुम्किन है. एक और कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं, इन दौर से हमें कॉल किया है, जुनेद साहब ने, जुनेद जी सवाल पूछें. मीडम जी, सर दर्द होता है और चक्कर से आते हैं. सर में दर्द होता है, चक्कर आते हैं, उम्र कितनी है आपकी? उम्र है 33 साल. 33 साल, जी. दर्द होना और चक्कर भी आने का मतलब है, कि हमारी, यहां गर्दन में, डिस में, रग दबती है, कभी, दिमाग में जाने वाली, तो कभी, सर में चक्कर आता है, कभी दर्द होता है, बड़ा खतरनाक है चक्कर. तो देखी, बगेर दवा के भी आप ठीक हो सकते हैं, इसका मुझे काफी तजर्बा है, एक जमाने में भी सर्वाइकल का मरीज रहा हूं, और जिसको सर्वाइकल होता है, बड़ा उसका तमशा होता है, डॉक्टर कहता है कि आँख का टेस्स करा हो, आँखे कमजोर होगी है पिर वो ठीक निकलता है, तो पिर एक डॉक्टर कहता है, दिमाग का टेस्स करा हो, लेकिन सर्वाइकल बहुत ज़्यादा चल रहा है, और आदमी परिशान हो जाता है, कितने टेस्स करा है, एक मैं आपको बताता हूं, एक्सरसाइज जो मैंने की और मुझे फाइदा हुआ और मैंने लाखों करोनों को बताया, उन सब को फाइदा होता है, जो मेरी बात गोर से सुनते हैं, और मेरी एक्सराइज गोर से देखते हैं, देखिए ऐसे बैठी है, और ये कान इससे मिलाई है, कंदे से, कंदा वहीं रहना चाहिए, अक्सर लोग ये कंदा उपर करके कान मिलाई ते, ऐसे नहीं, कंदा यहीं रहे और कान ऐसे, ये दो-तीन मिनट रोज करना हैं आपको, और दो-तीन मिनट ऐसे, पूरी तरह मोड़ें, पूरी, जितने देखिए, मैं यहां तक लिया आता हूँ, यहीं देखें, दो-तीन मिनट ये रोजा ना करें, आपको बहुत आश्चरिये भी हो सकता है, कि दस दिन में ऐसा लगेगा कि आपको रोगी नहीं हैं, तो देखेंगे, दवा भी खाएं, जब आपको दन्त हो तो दन्त की दवा खाएं, लेकिन ये दस दिन जरू करें, दस दिन में आपका विश्वास बहुत मद्बूत हो जाएगा, और व बड़ा सा वक्त निकाली है, और आप देखेंगे कि आप सेहत में जिन्दगी गुजार सकते हैं, क्रिश चावला जी ने हमें कॉल किया है, राजधानी दिली से, क्रिश जी आपके साथ किस प्रकार की समस्या है, जी, और कुछ बताना चाहते हैं, कितनी उमर है आपकी, देखेंगे, दस साल के मरीज को थायराइट है, ठीक है, कोई बात देखेंगे, अभी से इलाज बड़ा आसान हो जाएगा, देखेंगे, अलसी, सौरी, देखेंगे, धनिया, दाना, धनिया का दाना, तीन सो ग्राम, सो ग्राम आउला, सो ग्राम मेथी, और सो ग्राम गौन मौरिंगा साफेद, यह आप पाउडर बना लें, और आधा चम्मश सुबा, आधा चम्मश शाम, गरम पानी से खिलाएं, और थायराइट की दवा जो चल लएए, अभी छोड़ें नहीं, और अपनी परानी रिपोर् हैं, और जब नहीं कराएंगे, देर दो महीने बाद नहीं रिपोर्ट कराएं, और आप देखेंगे कि थायराइट में कमी आने लगी, और धीरे-धीरे डॉक्टर आपकी इस पच्चे की प्रोटेंसी कम करेगा दवाओं की, और धीरे-धीरे छूट जाएंगी, आप यह इ में दर्द रहता है, और वो जब ब्लेड प्रेशर पीजी से चाहत है, जे, उमर कितनी हैं आपकी? मेरी उमर है जी पच्पंसाद, पच्पंसाद, हाँ देखिए, दो चीजे बताता हूँ आपको, एक एक करके भी कर सकते हैं, अलग-अलग भी इलाज कर सकते हैं, या एक सा करमर में दर्द हो, तांगों में, घुटनों में, पैरों में हो, तो उसके घर में Western टॉयलेट का उप्योग होना चाहिए, ऐसे मरीज के लिए हर घर में Western टॉयलेट, यानि कुर्सी वाला bathroom जरूर होना चाहिए, तो ऐसे मरीज जल्दी ठीख हो जाते हैं, और जिनके नहीं ह काला गंद होता है, काला गंद कहते है, इसे गंसिया भी कहते हैं, और ये сто دो सो गिराम अगर आपको मिल गया, असली, असली रेना जरूरी नकली मिल जाता है, बहुत कड़ुआ होता है, लेकिन फाइदे में बहुत मीठा है, फाइदा पहुँचाता है तो आदमे कड़वार बोल जाता है इसकी इसका पौरडर बना लिजे और एक या दो चुटकी सुबा एक या दो चुटकी शाम खाने के बाद बगए चर्बी के दूसरे लें और पानी से भी ले सकते हैं जूस से भी ले सकते हैं जिनको डाइबटीज नहीं है यह आपके दर्द का घरे लिए उसका है और ब्लेट पेशर के लिए जो दवा खाते हैं वो खाते रहें और लगातार रोजाना तीन चम्मच जैतून का सिरका पानी मिला कर एक वक्त रात में पिया करें जुरूर्ट पढ़े तो दो टाइम भी पी सकते हैं इससे आपका ब्लेट पेशर भी ठीक होना मुम्किन लेकिन 6-7 महीने आपको पीना होगा अपनी दवा के इस्तेमाल के साथ-साथ एक और कॉलर है दल्दीप कॉर्ड जी ने हमें कॉल किया है भटिंडा से उनसे बातचीत करते हैं जी बताएं क्या परिशानी है आपके साथ जैतून का सिर्का शायद इन्होंने मंगवाया था आप यह क्या रही है आप जी हांगी के मैंनों को परिशानी क्या है आपके साथ किस तरह की बीमारी है जी कपसे खा रही है हाँ हफते बर से दवाई खा रही है फाइदा है थोड़ा जी और कोई सवाल तो नहीं है आपका जी का ब्रेंटायक हुआ था इन्हें जी बहुत अच्छा लग रहा आपसे बात करके खुल के बात कर रही है और यह तो पंजाबी जानती है मुझे समझा रही है मैं पंजाबी जादा नहीं जानता और देखिए आठ दिन हुए है फाइदा शुरू हो गया और यह भगवान का बहुत बड़ा इनाम है कि आठ दिन में अगर मरीज कहने लगे कि मुझे थोड़ा फाइदा शुरू हो गया तो आप खुश हो जाईए देखिए ब्रेंट का अटेक दुबारा नहीं होता जो लोग जैतून का सिर्का लेते हैं जी हाट का अटेक दुबारा नहीं होता जिसको भी होता है बार बार होता है लेकिन जो लोग यह लेते हैं उनको ऐसा इतिहा से के दुबारा नहीं होता लेकिन अगर दवा भी ली जाए तो बार बार होता लेकिन इसका ऐसा हमारा अनुभव है कि जैतून का सिर्का जो लोग लगातार लेते हैं उनको दुबारा नहीं होता दूसरा ब्लड प्रेशर से निजात मिलना मुम्किन है टाइम लगेगा बहुत चल्दी मत करना आप पांस साथ महीने भी लग सकते हैं लेकिन अगर आप जल्दबाज हैं तो ये जल्दबाजों के लिए नहीं है फाइदा शुरू हो गया एक दिन पूरा फाइदा मुम्किन है भगवान पर भरोसा करिए मुझे मत करिए दवा पर मत करिए भगवान भरोसा करिए आपको फाइदा होना मुम्किन है